नमस्ते गाइस, राजे शेफ और नमस्ते टेक और इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने रेड्मी K20 या फिर रेड्मी K20 प्रो में MIUI 12 का जो अपडेट है उसे साइड लोड कर सकते हैं तो वैसे तो शाओमी ने ओफिशियली OTA अपडेट रोलाओट करना स्टार्ट कर दिया है इंडिया में MIUI 12 का लेकिन अभी तक यह एक वाइड रोलाओट नहीं हूँ है स्टार्ट हो जाएगा by the end of this week नहीं तो early next week तो इसलिए अभी सारे Redmi K20 और K20 Pro owners को MIUI 12 का अपडेट हो सकते हैं नहीं मिले तो अगर आपके भी फोन में अभी तक MIUI 12 का अपडेट नहीं आया है तो disappoint होने के बात नहीं है अच्छी बात यह है कि आपका किसी भी तरह का कोई डेटा लॉस नहीं होगा तो फोन में जो भी आप्लिकेशन और आप डेटा है वो वैसे के वैसे ही रहेंगे अपडेट के बाद भी प्लस इसके बाद एक बाद जब आप आप मीवाइट को साइड लोड कर लेते हैं तो उसके बाद जो भी फ्यूचर ओटी अपडेट्स हैं शाओमी जब भी रिलीज करेगा मीवाइट के वो भी आपको रेगुलर ली ही मिलेंगे किसी भी तरह का उसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है तो मैं तो रेकेमंड करूँगा कि अगर आपके फोन में मीवाइट का अपडेट शो नहीं कर रहा है तो आप इमेडियेटली इस वीडियो में जो मैं स्टेप्स दिखाने जा रहा है उसे फॉलो करें और मीवाइट को साइड लोड कर लें अपन अनिमेशन भी नहीं है और ओवराल मीवाइट को एक बहुत ही क्लीन लुक मिल रहा है जिसकी वज़े से यह एक्सपीरियंस को और अच्छा बना देता है स्पेशली रेट्मी के 20 और के 20 प्रो में क्योंकि इसमें आपको एक अमुलेट पैनल भी मिल रहा है जो फॉर्म वेर कर दे रहा हूं कि इस मेठर्ड का कोई साइड एफेक्ट नहीं है एकसेप पर आपस यह कि आपको 2.5 GB के आसपास बड़ा सा फाइल डाउनलोड करना है तो मेक शूर करिए है कि आपके पास एक स्टेबल और स्टेडी इंटरनेट कनेक्शन हो आपके पास यह option है कि आप डा 12 का जो अपडेट फाइल वो डाउनलोड करना होगा इसके लिए आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दिया है वहां से फाइल डाउनलोड कर लीजे यहां पर आपको पूरा रोम डाउनलोड करना होगा तो उसकी साइस काफी बड़ी होगी अराउंड 2.2 2. 2.3 GB तो मेक्शूर करेगा कि आपके पास एक फास्ट इंटरनेट कनेक्शन हो डाउनलोड करने के बाद फाइल को अपने फोन में ट्रांसफर कर लीजे क्या फिर आप चाहे तो इससे डायरेक्टी अपने फोन में भी डाउनलोड कर सकते हैं तो एक बार आप जब फाइल ट अप्डेट ओप्शन जो है वो सब इनेबल हो जाएंगे आपको यहां पर टोस्ट नोटिफिकेशन भी दिखेगा यहां पर भी नहीं आया क्योंकि मैंने अल्रेडी उसे इनेबल कर लिये अब यह जो अड्वांस अप्डेट ओप्शन से इसे अक्सेस करने के लिए यहां जो 3. overflow menu बटन है इसे दबाएं फिर जो चूज अपडेट पाकेज को अप्शन है उसे सेलेक करें फिर नीचे स्क्रॉल करके जो MIUI 12 का रोम फाइल आपने अपने डिवाइस में ट्रांसवर किया उसे सेलेक करें और यहां पर जो है अपडेट फाइल को डिक्रिप्ट करेग और देखेगा कि यह आपके फोन के लिए compatible है कि नहीं यहां पर यह हो सकता है कि अगर आप MIUI 11 के पुराने वर्जिन में हो तो कोई एरर आ जाए या फिर आपका डिवाइस अगर किसी और फॉर्म वेर पर हो यानि कि stable MIUI 11 चैनल पर नहीं है तो भी आपको एरर मिल सकता है त तो इसे मैं टाप कर देता हूँ और अब रोम फाइल डिक्रिप्ट होगा और इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट होगा थोड़ा टाइम लगेगा इस प्रोसेस को अराम से 4-5 मिनिट यह मेक शूर करेगा कि आपके फोन में कम से कम 50% चार्ज हो और अगर नहीं है तो रेड्मी K20 Pro में इंस्टॉल हो गया है और स्टार्टिंग में छोटा सा सेटप प्रोसेस है जहां पर मुझे मुझे नए फीचर्स है उनके बारे में बताया जा रहा है जितने भी नए फीचर्स हैं में उनके बारे में हमने अल्रेडी एक वीडियो बना दिया है तो उसे आ लेकिन मैं कुछ ओवर्वी दे देता हूँ आपको तो भी तो आपको में कुछ नए सिस्टम अनिमेशन मिल रहे हैं प्राइबसी रिलेटेड बहुत सारे इंप्रूब्मेंट्स है तो आप अराम से फोटो शेयर कर सकते हैं विताउट लोकेशन इंफोमेशन मेटर डेटा क स्क्रीन है वो भी थोड़ा सा डिफरेंट है क्लीनर लग रही है यूआई एकदम से अपडेट के बाद इसका रीजन यह है कि जो सिस्टम फॉंट है उसे शाओमी ने ट्वीक किया है नया जो वालपेपर है पीछे यह बहुत ही अच्छा है और अगर आपके पास 12 पर रन कर रहा है कि नहीं यह पर देख सकते हैं मिवाइट 12.0.1 पर रन कर रहा है मेरा रेड्मी के 20 पर और जो भी मेरे अप्लिकेशन इंस्टॉल्ट है अब देख सकते कि वो सब भी है उन्हें में आराम से यूज कर सकता हूं नए नए सिस्टम आइकन भी है कुछ कुछ देख सकते हैं मी कैलकुलेटर गालेरी इन सब के जो आइकन्स है वो सब थोड़े नए और मॉडल लग रहे हैं देखने में और अच्छा लग रहा है यह जो कैमरा आप है उसे भी एक नोटेसिबल अपग्रेड मिला है मिवाइट 12 में आप सबसे पहले जब कैमरा आप ओप भी मिला है switching between modes जो है बहुत ही जल्दी जल्दी हो रहा है overall UI बहुत अच्छा है modern लग रहा है जो फोन आप है उसे भी UI tweaks मिले है यह और अच्छा लग रहा है दिखने में और usability इसकी इंप्रूव की गई है पहले से तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों I hope इस में MIUI 12 का जो official update है उसे install कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो यूसफुल लगा हो तो हमाई चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करेंगा और इस वीडियो के लिए पस इतना ही दोस्तों I hope इस वीडियो से आपने easily अपने Redmi K20 या फिर K20 Pro में MIUI 12 का जो update है उसे side load कर लिया होग अगर आपको कोई भी issues face हो रहा है तो नीचे comments drop करें और हम आपको जरूर help करेंगे और अगर आपको यह वीडियो यूसफुल लगा हो तो हमाई चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को like और share करना बत बुलेगा धन्यवाद